एमपी के राजगढ़ में विधानसभा चुनाव की तारीख जैसे ही नजदीक आती जा रही है वैसे वैसे चुनावी प्रचार जोर पकड़ने लगा है। प्राकृतिक मौसम में तो ठंडक बढ़ने लगी है, लेकिन सियासी माहौल में पारा चढ़ने लगा है। राजनैतिक नजरों में राजगढ़ जिले की महत्वपूर्ण खिलचीपुर सीट से कांग्रेस उम्मीदवार प्रियव्रत सिंह फिलहाल ग्रामीण इलाकों में जनसंपर्क कर रहे हैं। सोमवार को प्रियव्रत सिंह द्वारा माचलपुर क्षेत्र के बालागंज, रामगढ़, माधोपुर, कोटरा, कुंडालिया, मोहली, लिम्बोदा आदि गांवों में जनसंपर्क कर कांग्रेस के लिए जनता जनार्दन से समर्थन मांगा। प्रियव्रत सिंह सहित जिला कांग्रेस अध्यक्ष प्रकाश चंद्र पुरोहित, जिला पंचायत सदस्य यशवंत सिंह गुर्जर, पूर्व मंडी अध्यक्ष फूल सिंह गुर्जर सहित जीरापुर जनपद उपाध्यक्ष बालचंद गुर्जर का जगह जगह ग्रामीणों द्वारा माल्यार्पण एवं पुष्प वर्षा कर आत्मीय स्वागत किया गया।
उन्नीस सौ सत्तावन से लेकर 2018 तक हुए 14 चुनावों में 10 बार कांग्रेस ने खिलचीपुर विधानसभा से जीत हासिल की गई है। यानी कि खिलचीपुर विधानसभा अक्सर कांग्रेस का गढ़ रहा है। यहाँ पाँच चुनाव प्रभुदयाल चौबे लड़ चुके हैं, लेकिन उनका क्रम टूट गया था। प्रियव्रत सिंह जी वर्तमान में ऐसे उम्मीदवार है जो लगातार कांग्रेस से पाँच बार उम्मीदवार बने हुए हैं। हम बात करना चाहेंगे उनसे कि वो क्षेत्र में जा रहे हैं, किन मुद्दों को लेकर जा रहे हैं।
क्षेत्र में कांग्रेस भारतीय जनता पार्टी की विफलताओं को और पिछले साढ़े तीन साल में जो क्षेत्र की अनदेखी भाजपा द्वारा की गई है, मुख्य रूप से उन मुद्दों को लेकर हम जा रहे हैं। जैसे प्रधानमंत्री आवास में हमारे यहाँ किस्तें नहीं डाली गई और लोग वंचित रहे हैं।
जी।
यहाँ तक कि लाडली बहना में ढंग से फॉर्म नहीं भराए गए और, और, और कई कई लोग साठ परसेंट महिलाएँ खिलचीपुर विधानसभा क्षेत्र में छूट रही हैं और वो आंकड़ा भी बता रहा है कि करीबन पचास हज़ार महिलाओं को लाभ मिल रहा है, जबकि एक लाख से ऊपर महिलाओं की जनसंख्या है यहाँ।
कई छूट रहे हैं। जी। सर, ये पाँच सालों से लगभग ये पुल अधूरा पड़ा हुआ है। ये पाँच गांवों के लोग यहाँ से परेशान हैं। ये पुल अभी तक पूरा नहीं हुआ।
ये पुल इसलिए पूरा नहीं हो पाया क्योंकि जब ये सैंक्शन हुआ था तब इसकी डिज़ाइन फॉल्टी थी और वो जानकारी फिर मुझे लगी तो मेरे द्वारा विधानसभा में इस मामले को उठाया गया और उसमें खंभे ऐड कराए गए।
देखते रहिए DB BHARATI SAMACHAR, नजर हर खबर पर।